हेलो दोस्तों, Aeshu study gyaan में आपका स्वागत है। आज हम शुरू करने वाले हैं राजस्थान जिला दर्शन का टोंक जिला। तो आज हम टोंक जिले का सामान्य परिचय, उपनाम, क्षेत्रफल, मेले व त्यौहार, अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति, प्रमुख मंदिर, प्रमुख बांध व बावड़ी, इनके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब करना। तो चलिए करते हैं शुरू राजस्थान जिला दर्शन का टोंक जिला दर्शन। टोंक को भोला ब्राह्मण ने भूमगढ़ नाम से बसाया था। 1817 ईस्वी में आमिर खान पिंडारी ने इसे अपनी रियासत का केंद्र बनाया था। आमिर खान पिंडारी को राजस्थान के कोटा के जालिम सिंह ने संरक्षण दिया था। एकमात्र रियासत जहां मुस्लिम नवाबों ने शासन किया था। अब हम पढ़ेंगे टोंक जिले का सामान्य परिचय। टोंक जिले का क्षेत्रफल सात हजार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है। टोंक जिले की अक्षांशीय स्थिति 25 डिग्री इकतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से 26 डिग्री चौंतीस मिनट उत्तरी अक्षांश तक। अब है टोंक जिले की देशांतरीय स्थिति पिचहत्तर डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से छिहत्तर डिग्री उन्नीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। अब हम पढ़ेंगे टोंक जिले के उपनाम या अन्य नाम। तो इसके अन्य नाम है टाटा नगर, नवाबों की नगरी। टोंक जिले का संभागीय मुख्यालय अजमेर है। अब पढ़ेंगे हम टोंक जिले के प्रमुख मेले और त्यौहार। सबसे पहले आता है डिग्गी कल्याण जी का मेला। यह मेला टोंक जिले के डिग्गी मालपुरा में अक्टूबर मास श्रावण शुक्ल एकादशी में भरता है। अब आता है पुलानी एकादशी का मेला। यह मेला टोंक जिले के डिग्गी में भादवा ग्यारस को भरता है। अब आता है चांदसेन पशु मेला। यह मेला टोंक जिले के मालपुरा कस्बे के पास चांदसेन नामक बांध पर भरता है। यह मार्च अप्रैल माह में भरता है। पढ़ेंगे हम टोंक जिले के प्रमुख मंदिर या शीर्ष मंदिर। अब हम मंदिरों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है कल्याण जी का मंदिर। यह डिग्गी मालपुरा में है। इस मंदिर का निर्माण मेवाड़ के महाराणा संग्राम सिंह के राज्य काल में हुआ था। यहाँ श्रद्धालु तारकेश्वर मंदिर जो जयपुर में है से दंडवत लगाते हुए आते हैं। मुस्लिम इसे कलह पीर के नाम से भी पुकारते हैं। डिग्गी के कल्याण जी को याद करते हुए श्रद्धालु लोकगीत गाते हैं। डिग्गी पुरी का राजा थारे बाजे छे नौपत बाजा, ये गीत गाते हैं। ये यहाँ पर भाद्रपद एकादशी एवं बैसाख माह की पूर्णिमा को विशाल मेले लगते हैं। अब आता है जलदेवी का मंदिर। जलदेवी का मंदिर टोंक जिले की टोडा राय सिंह तहसील के बावड़ी गांव में स्थित है। अब आता है देवनारायण जी का मंदिर। यह मंदिर मासी बांडी व खारी नदी के संगम पर जोधपुरिया गांव में है।
फिर आता है गोकर्णेश्वर महादेव का मंदिर। यह बीसलपुर टोंक में स्थित है। ये हो गए टोंक जिले के मंदिर। अब पढ़ेंगे हम टोंक जिले के प्रमुख बांध एवं बावड़ियाँ। सबसे पहले आता है बीसलपुर बांध परियोजना। यह परियोजना राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है, जो राजस्थान के टोंक, अजमेर एवं जयपुर जिलों को जलापूर्ति करती है। टोंक जिले के राजमहल टोडा रायसिंह में बनास, खारी और डाई नदियों के त्रिवेणी संगम पर स्थित है। यह राजस्थान का एकमात्र कंक्रीट से बना बांध है। अब आती है हाड़ी रानी की बावड़ी या कुंड। यह बावड़ी टोंक जिले के टोडा रायसिंह कस्बे के मध्य स्थित है। इस बावड़ी पर पहेली फिल्म बनाई गई थी। अब आता है टोरड़ी सागर बांध। यह बांध भी टोंक जिले में बना हुआ है। इसकी सभी मोरियां या गेट खोलने पर बांध में एक बूंद भी जल शेष नहीं बचता है। अब आता है बुद्ध या शुद्ध सागर बांध। यह टोंक जिले के टोडा रायसिंह कस्बे में स्थित है। इस सागर के निकट पहाड़ी के ऊपर संत पीपा की गुफा स्थित है। ये हो गए टोंक जिला के बांध और बावड़ी। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।